बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी Tarkay Walay Dahi Bhallay की रेसिपी, जिन्हें हैदराबादी दही बड़े भी कहा जाता है। तो आइए मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक बाउल ले लेंगे, इसमें ऐड कर लेंगे दो कप बेसन के। तो आपने क्वांटिटी को नोट डाउन कर लेना है। अब इसमें ऐड कर लेंगे वन टीस्पून नमक, सफ़ेद ज़ीरा ऐड करेंगे वन टीस्पून, मीठा सोडा ऐड करेंगे हाफ टी स्पून लेवल करके। बेसिकली मीठा सोडा फुल्कियों को अंदर से नरम करेगा। इसको हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी लिया था, तो आपने पानी को थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है। तो पहले इसको हल्का सा मिक्स करते हैं, तो बाकी का सारा पानी इसमें ऐड कर लेते हैं। तो अब आपने इसको अच्छे से विस्क कर लेना है और स्मूथ सा इसका मिक्सचर बना लेना है। तो आप देख सकते हैं इतनी कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। तो मैं फुल्कियाँ बना लेती हूँ, जिसके लिए ऑलरेडी कुकिंग ऑयल गर्म होने रखा था और आपने चम्मच की मदद से इनको ऐड करना है। फ्लेम लो टू मीडियम रखनी है। मेक श्योर कि इस पॉइंट पे फ्लेम हाई बिल्कुल भी ना हो। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने सारी ऐड कर ली हैं। तो अब दो से तीन मिनट बाद मैं इसको हिलाऊंगी। तो देख सकते हैं आप, दो से तीन मिनट बाद मैंने इसको हिलाया है। पहले आपने नहीं हिलाना, नहीं तो आपकी जो फुल्कियाँ हैं वो टूट जाएंगी। तो आप देख सकते हैं ये फ्राई हो रही हैं। तो अब मैं इसको फ्राई करती हूँ छः से सात मिनट तक। इसका टोटल टाइम है, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो छः से सात मिनट हो चुके हैं, इसका गोल्डन कलर आ गया है। तो अब मैं इसको निकाल लूँगी स्पाइडर की मदद से और ऑयल को भी आपने अच्छे से निकाल लेना है। ये आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त फुल्की हमारी तैयार हुई है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो बाकी की फुल्की भी इस तरह से तैयार कर लेते हैं। तो एक बाउल में मैंने पानी लिया है। अब इसमें मैं ऐड कर लूँगी फुल्कियाँ जिनको मैंने फ्राई किया था और इसको पानी में भिगो के रखेंगे तकरीबन पंद्रह मिनट तक, जब तक ये नरम नहीं हो जाती। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब देख सकते हैं कितनी नरम हो गई हैं फुल्कियाँ। अब आपने इसको स्क्वीज़ करके इसका पानी निकाल लेना है बिल्कुल आराम से। आपने इसको ज़ोर से प्रेस बिल्कुल भी नहीं करना, नहीं तो आपकी फुल्की टूट जाएगी। तो आराम से इसको निकाल लें। तो सबका मैंने अच्छे से पानी निकाल लिया। अब इसको एक साइड पे रख लेते हैं। तो एक बाउल में लिया है मैंने हाफ़ के जी दही के। इसमें ऐड कर लेंगे नमक हाफ़ टी स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून। इसको अच्छे से विस्क कर लेते हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी स्पाइसेस ऐड कर सकते हैं। तो ये जैसे ही अच्छे से विस्क हो जाएगा तो हम इसको एक साइड पे रखते हैं। अब हम तड़का तैयार करेंगे जो हमने दही में मिक्स करना है। तो तड़का तैयार करने के लिए थ्री टेबल स्पून ऑयल के लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे कुटी हुई लाल मिर्च हाफ टी स्पून और सफ़ेद ज़ीरा हाफ टी स्पून। फ्लेम बिल्कुल लो ही रखनी है आपने। दो अदद साबुत लाल मिर्च ऐड करेंगे। तो हल्का सा इसको मिक्स कर लेते हैं। साथ ही इसमें मैंने ऐड की हैं पुदीने की पत्तियाँ। इससे तड़के में पुदीने की पत्तियों से बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। तो तड़का तैयार हो गया। अब इसको हम ऐड कर लेंगे दही में। आपने सारा तड़का अच्छे से ऐड कर लेना है दही में और इसको मिक्स कर लेना है अच्छे से। दही और तड़का अच्छे से मिक्स हो गया है। तो एक सर्विंग डिश लेंगे, इसमें ऐड कर लेंगे फुल्कियाँ और बाकी का जो तड़के वाला दही था वो इसमें ऐड कर लेंगे।
अच्छी तरह से आपने ऐड कर लेना है, कुछ भी वेस्ट ना हो। तो अब चम्मच की मदद से थोड़ा सा इसके ऊपर दही इस तरह से फैला लेंगे ताकि अच्छी तरह से फुल्कियों में भी दही का टेस्ट आ जाए। तो थोड़ी सी इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे पुदीने की पत्तियाँ। तो ये बिल्कुल तैयार है। तो मज़ेदार से Tarkay Walay Dahi Bhallay बिल्कुल तैयार हैं। आप इसके लुक देख सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। जब आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे, I hope कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह मैं फिर हाज़िर होंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।